आप लोग को समझने में बहुत आसान हो गए, इसके लिए मैं यह दो परकार का जो है टिए आप केपशिटर रखाऊ। एक केपशिटर यह है जो केपशिटर जो है, वो शौट है, वो मैं मल्टी मीटर से चेक करके आप लोगों को बताऊंगा के capacitor को check किस तरह करना है उसके बाद से यहाँ पर आप देखोगे तो यह ok capital, ok condition इसकी कैसे समझ में आती है मैं वो अभी आपको बताऊँगा multimeter के जरीए multimeter से किस तरह check करना है देखो आप लोगों को अगर कोई भी capacitor, register या transistor, mousepad अगर उसको कोई भी शक हो आपको कि यह short है या नहीं है तो आप उसको finally जो है क्या कर सकते हो PCB से बाहर निकालना है और उसको side में रखना है और उसको check करना है check करना है multimeter पे, buzzer range पे buzzer range पे check करना है और उसका जो दोनों pro रहेगा दोनों pro बोले तो ये जो है ये एक black pro है और ये red pro है ये दोनों pro जो है, उसके दोनों side रखने जैसा कि आपको मैं बता दू ये दोनों side रखने है और उसको check करना है, ये दोनों side रखने पे अगर आपको buzzer की आवाज आती है तो इसका मतलब short है देखो कोई भी capacitor की खासियत ये होती है कि power जो है, वो दूसरी जगह से जब उसको power मिलती है, तो power लेंके transfer कर देता है, या तो power रोक के कुछ power को transfer कर देता है ये उसकी खासियत होती है तो अब जब ये خासियत अगर उसके अंदर है तो वो capacitor जो है short क्यों रहेगा वो short नहीं रह सकता तो इस बात का ध्यान रखना है कि आप लोगों को capacitor चेक करने के दर्मियान में ये चीज का ध्यान रखना है जब हम लोग दोनों पुरोपे रखेंगे जब हम लोग इसको इस तरह चेक करेंगे तो multimeter पे multimeter पे जो है यहाँ पे no reading यह 0L जो बन क्या है no reading आना चाहिए reading नहीं आना चाहिए इसकी इसमें कोई भी reading नहीं आना चाहिए मतलब आपको empty देना चाहिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि यह capacitor ठीक है और अगर दोनों side में अगर दोनों side में अगर आपको बज़र की आवाज आ गई तो आप यह समझ लोगे कि यह capacitor जो है वो short है तो इस बात का ध्यान रखना है कि capacitor किस तरह चेक करना है मैं normally आपको चेक करके बताता हूँ यह मैं अभी फिल हाल एक PCB में से निकाला हूँ MI note 4 की PCB में से यह component short था और आप पीछे एक videos मैं जो upload किया हूँ MI note 4 full shorting की वो videos में आप देखोगे तो आपको और अच्छी से समझ में आ जाएगा कि मैं जो है मैं यह किस लिए समझा रहा हूँ और मैं पिछली जो videos जो डाला हूँ तो वो मैं किस लिए आप लोगों को बताया हूँ actual में क्या होता है कि अगर battery connector पे shorting आती है तो सब डर्याते कि sir full short है full short है नहीं समझ में आ रहा है अब एक बात को आपको समझने है कि battery connector पे अगर shorting आ रही है तो यह shorting जो है battery connector से लेके PMIC तक यहाँ पे आपको इसकी shorting मिल जाएगी मैं आपको बताता हूँ मैं MI note 4 में से मैं कहां से यह जो है capacitor निकालाँ यह इसमें से capacitor निकालाँ मैं और यह capacitor इसमें यह PCB में से निकालाँ और यह capacitor इसमें लगाने वाले है तो मैं सोचा कि आप लोगों को मैं पहले ही वीडियो बना के आप लोगों को बता देता हूँ कि capacitor किस तरह चेक किया जाता है देखिए यह जो है multimeter जो है उसको buzzer range पे रखने यह buzzer range है यह buzzer range पे रखने और उसके बाद में यह दोनों प्रो यूस करना है अभी आप इसके उपर देखोगे कि मैं एक capacitor को मैं चेक करूँगा यह capacitor को मैं जब चेक की आपको buzzer की आवाज आ रही होईगी तो यह जो है capacitor short है यह capacitor आपको PCB में नहीं लगाना है यह आपको इसी तरीके का दूसरे capacitor लगाना है आप सोचोगे कि capacitor दूसरा कहां से लाना है तो आपको नया नहीं मिलेगा आपको दूसरी डेड़ PCB में से निकाल के लगाना है डेड़ PCB में से आप किस तरह देखोगे capacitor को capacitor की size देखना है और उसका color मैच करना है देखिए इसके अंदर जो है बीश में brown color है और दोनों side जो है silver है तो इस तरह का capacitor देखके आपको लगाना है यह दूसरा वाला capacitor भी आपको चेक करके मैं बता देता हूँ यह दूसरा वाला capacitor भी मैं जब चेक किया तो यह भी short आ रहे है तो यह जो है capacitor short है यह नहीं चलेगा यह capacitor PCB में नहीं लगाना है आपको लगाना है capacitor इस तरह का जो के short नहीं रहना चीए यह देखिए यह जो है मैं capacitor को चेक किया तो यह जो capacitor है इसमें multimeter पे आपको कोई भी reading नहीं दिखेगी यह multimeter जो है उस पे जो है वो empty बताएगा यह देखिए MTR है उसके बाद में यह वाला capacitor चेक करके आपको बताता हूँ यह MTR है थीक है तो capacitor किस तरह चेक करना आपको मैं बता दियो है आपको बहुत अच्छी से यह समझ में आ जाएगा इससे पहले जो वीडियो इससे पहले वाली जो वीडियो बनी वी है MI Note 4 फुल शॉट की तो वीडियो भी आप देखोगे तो आपको बहुत अच्छी समझ में आ जाएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और जादा से जादा शेयर करो आपको मैं बहुत ही कम समय में फुल डिटेल में बहुत सारी वीडियो बनाके आप तक महुचाओंगा